Morphology of spider leg. Spiders जो हैं ये एरेक्निड्स हैं, इनके अंदर फोर पेयर्स ऑफ लेग्स मौजूद होते हैं। फोर पेयर्स फंक्शनल हैं लेग्स के। ये ख्याल किया जाता है कि शायद स्पाइडर्स के अंदर सिक्स पेयर्स ऑफ लेग्स हुआ करते थे। एक पेयर पेडिपेल्प के अंदर कन्वर्ट हो गया, ये मेटिंग के अंदर हेल्प करता है, और एक जो पेयर है वो चैलिसरा के अंदर कन्वर्ट हुआ, और four functional pairs of walking legs spiders के अंदर मौजूद हैं। अब ये जो स्पाइडर्स की लेग्स हैं ये बॉडी का जो पहला पार्ट है जिसको हम सेफेलोथोरेक्स कहते हैं उसके साथ अटैच होती हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो सारी टांगें जो है सेफेलोथोरेक्स के साथ अटैच हैं, कोई भी टांग एब्डोमेन के साथ अटैच नहीं है। अब जो स्पाइडर की एक टिपिकल लेग है उसका जो पहला पार्ट है जो कि बॉडी के साथ अटैच होता है इसको कॉक्सा कहते हैं। उसके बाद सेकंड पार्ट जो एक छोटा सा जोड़ होता है इसको ट्रोकेंटर कहते हैं। उसके बाद फिर फीमर, उसके बाद फिर यहाँ पे एक छोटा सा जोड़ है जिसको पटेला कहते हैं। उसके बाद टीबिया, मेटाटार्सस, टार्सस और उसके बाद क्लास आते हैं। अब ये जो क्लास हैं, क्लास का जो नंबर है वो वेरी करता है। जो टिपिकल स्पाइडर है उसकी लेग के सेवन पार्ट्स हमने देखे, कॉक्सा देखा, trochanter, femur, patella, tibia, metatarsus और टार्सस। अब अगर हम क्लास की बात करें जो कि टिप है लेग की, वहां पे मौजूद होते हैं, इनका जो नंबर है और इनका जो साइज है वो वेरी करता है। इस स्लाइड के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे ये क्लास दिखाए गए हैं। ऐसे स्पाइडर्स जो कि वेब बिल्डर्स हैं, जो वेब बनाते हैं, उनके अंदर थ्री क्लास मौजूद हैं, जबकि जो हंटिंग स्पाइडर्स हैं, हंटिंग स्पाइडर्स के अंदर टू क्लास मौजूद होते हैं। उसके अलावा जो क्लास का साइज है ये भी जो स्पाइडर्स की डिफरेंट फैमिलीज हैं उनके अंदर वेरी करता है। अब स्पाइडर्स और इंसेक्ट्स के अंदर ये भी डिफरेंस है कि जो इंसेक्ट्स हैं उनके अंदर एंटीना मौजूद होता है, जबकि जो स्पाइडर्स हैं इनके अंदर एंटीना मौजूद नहीं होता। इनकी जो लेग्स हैं उनके ऊपर स्पेशल स्ट्रक्चर जिनको हम सीटी कहते हैं मौजूद होते हैं। ये जो सीटी हैं they help to detect scent, sound, vibration और एयर करंट्स को भी डिटेक्ट करते हैं। यानी जो काम इंसेक्ट्स के अंदर एंटीना परफॉर्म करता है, यहाँ पे इनकी लेग्स के ऊपर ये जो स्पेशल स्ट्रक्चर्स हैं जो कि सीटी कहलाते हैं, ये परफॉर्म करते हैं। कुछ स्पाइडर्स ऐसे भी हैं जिनके अंदर क्लास मौजूद नहीं होते, जैसे ऑस्ट्रेलियन क्रैब स्पाइडर, इनके अंदर क्ला मौजूद नहीं है। उसके अलावा जो पेडीपेल्प है, पेडीपेल्प का जो अगला हिस्सा है यानी इसका जो फ्रंट पार्ट होता है ये स्वॉलन होता है और ये हेल्प करता है मेटिंग प्रोसेस के अंदर। इसको हम पेल्पल बल्ब कहते हैं जो फूला हुआ हिस्सा होता है, या इसको हम पेल्पल ऑर्गन कहते हैं, या फिर इसको हम कॉपुलेटरी बल्ब कहते हैं। तो खास तौर पर जो मेल स्पाइडर्स होते हैं, मेल स्पाइडर्स के अंदर ये जो पेल्प है इसका जो फ्रंट पार्ट होता है वो स्वॉलन होता है, जबकि जो फीमेल्स हैं, फीमेल्स के अंदर ये पार्ट स्वॉलन नहीं होता। और जो पेल्प है इसके अंदर सेवन की बजाय सिक्स पार्ट्स मौजूद होते हैं। जैसे कि टिपिकल लेग जो है उसके सेवन पार्ट्स हमने देखे, इसके अंदर सिक्स पार्ट्स मौजूद होते हैं। तो जो स्पाइडर्स की जो लेग्स हैं इनके अंदर जो स्पेशल स्ट्रक्चर्स हैं सीटी, ये एज ए सेंसरी स्ट्रक्चर काम करते हैं। स्पाइडर्स के फोर पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं जो कि इनके सेफेलोथोरेक्स के साथ अटैच होते हैं। जो पेडीपेल्प है, फीमेल के अंदर पेडीपेल्प स्वॉलन नहीं होता, मेल के अंदर पेडीपेल्प स्वॉलन होता है। उसके अलावा इनके अंदर फोर जो पेयर्स हैं वो वॉकिंग लेग्स हैं और जो हंटर्स होते हैं ये एक्टिवली मूव कर सकते हैं। जो जंपिंग स्पाइडर्स है वो इन टांगों का इस्तेमाल करते हुए जंप भी कर सकते हैं। टांगों का जो आखिरी हिस्सा है उसके ऊपर क्लास होते हैं। इनकी तादाद और इनका जो साइज है वो डिफरेंट फैमिलीज के अंदर वेरी करता है।